जैन बच्चों, आज एक श्टुडेंट ने मुझसे एक सवाल पुछा कि सर जब मैं पेपर घर पे करता हूँ, तो मुझे बड़ी आसानी से मैं confident होता हूँ, solve कर लेता हूँ, अच्छा mock में score भी करता हूँ, लेकिन बहुत बार जब online जो mocks मैं देता हूँ, या classroom में जो test हो वहाँ पे मैं perform नहीं करता हूँ, वहाँ पे मैं हमेशा थोड़ा सा min performance जो होती है, जो मेरी expectation है, मेरी knowledge है, उससे हमेशा कम ही रहती है, तो जी हाँ, यह ऐसा होता है, ऐसा normally problem तब आता है, जब हमेशा बागी जो students है, आप यह मान के चलते हैं कि उनको आप से जाड़ा आता ह क्योंकि जो भी paper examination hall में, जो भी student बैठा है, वो सारे की सारे आपके competitor है, तो जिस माहौल में माल दिया कि आपके competitor को आप से जादा आता है, तो obvious है, आप उससे कम perform करोगे ही करोगे, ठीक है, यह स्मभावी का हमेशा ऐसा होता है, करना क्या चीज है कि चाहें आप classroom में दो, कुछ भी दो, देखिए, आप जो हो, आपके अंदर में leadership इसके लानी चीए, आप head का हिस्सा नहीं बनी है, ठीक है, कहने का मतल़ है, जभी भी है, कोई भी group है, आप perform कीजिए, ऐसे सोचे कि you are the best और उसके according आपी body language हो, उसके according आपी performance हो, जिस दिन आप यह मान के चलेंगे आपकी performance हो, हमेशा बाकी बच्चों से अच्छी होगी, कुछ भी ऐसी problem नहीं है, जो ही दर है, बहुत बार बच्चे बहुते हैं कि sir, English में आप सोच लेता हूँ, लेकिन बोल नहीं पाता हूँ, obvious है, क्योंकि जब आपको लगता है कि आप किसी को बोल रहे हो, तो mind में ले यह एक leadership quality होती है, अगर आप यह सोच कि अगर कोई भी चीज आप बिलीवर कर रहे हो, obvious है आपकी performance अच्छी होगी, और रही बात, हाँ, गुर्पमेंट टेस्ट देने के लिए तो उसके लिए confidence डेवलप करने के लिए है हमारा एप Unacademy, Unacademy आप आज ही डाउनोड कीजि और आपका जो तैयारी है NDA 2022 की उसको एक नया मोड दीजिए, मैं उमीद करता हूँ इस बार NDA में आपका selection जरूर होगा, जैहिंद